Hello everyone, Kimi Rathore की बेस्ट रेसिपी में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी में हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं बहुत ही आसान तरीके से बनी मसालेदार और चटपटी अंकुरित काले चने की सूप वाली सब्जी की रेसिपी। दोस्तों, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो आप लोगों से हमारी एक रिक्वेस्ट है, सबसे पहले आप लोग हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। अब हम फटाफट से देख लेते हैं अंकुरित काले चने की सब्जी आसान तरीके से कैसे बनाते हैं। अंकुरित काले चने की सब्जी बनाने के लिए हमने एक बाउल काले चने लिए हैं। सबसे पहले हम चने को अंकुरित करेंगे। बड़े बाउल में चने ट्रांसफर कर देंगे और तीन बाउल पानी ऐड कर देंगे। आठ से दस घंटे के लिए ढककर रख देंगे ताकि चने अच्छी तरह से फूल जाए। मिलते हैं आठ से दस घंटे के बाद में। हमने चने को आठ से दस घंटे तक पानी में भिगोकर रख दिया था। चने अच्छे से फूल गए हैं। अब हम इनका पानी अलग कर देंगे। काले चने को आप लोग ओवरनाइट भी पानी में भिगोकर रख सकते हो। सबसे पहले हम चने को अंकुरित करेंगे। अंकुरित करने के लिए हम इसे साफ कपड़े के ऊपर डाल देंगे। हमने चने अंकुरित करने के लिए पतला सूती कपड़ा लिया है। अब हम इस पे चने डाल देंगे। चने को कपड़े से चारों तरफ से अच्छे से ढक देंगे। अब हम चने को 10 से 12 घंटे के लिए टोकरी में रख देंगे। हमने चने को 10 से 12 घंटे के लिए अंकुरित होने के लिए रखा था। अब हम इसे देखते हैं। 10 से 12 घंटे में हमारे चने अच्छे से अंकुरित हो गए हैं। अब हम सारे काले चने को कपड़े से टोकरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अंकुरित काले चने की सब्जी हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होती है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। सबसे पहले हम चने को उबाल लेंगे। कढ़ाई में दो से तीन गिलास पानी ऐड कर देंगे। गैस की आंच तेज रखेंगे और पानी में एक उबाल आने देंगे। पानी उबल रहा है तब तक हम चने को साफ पानी से एक बार वॉश कर लेंगे। धोने के बाद चने का सारा पानी निथार लेंगे। पानी में उबाल आ गया है। अब हम सारे चने कढ़ाई में डाल देंगे। चने को अच्छे से मिला देंगे। अब हम कढ़ाई में एक चौथाई चम्मच नमक ऐड कर देंगे। नमक को भी अच्छे से मिला देंगे। गैस की आंच मीडियम रखेंगे और आठ से दस मिनट तक चने को ढककर पकाएंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। हमें मीडियम आंच पर चने को पकाते हुए आठ से दस मिनट हो गए हैं। अब हम इन्हें देखते हैं हमारे चने पके हैं या नहीं। आठ से दस मिनट पकाने के बाद चने अच्छे से पक गए हैं। हम आपको एक चना चेक करके दिखाते हैं। चने को इस तरह से हल्के हाथ से दबाने पर हम चेक कर सकते हैं कि हमारे चने पके हैं या नहीं। चने अच्छे से दब रहे हैं, मतलब ये अच्छे से पक गए हैं। अब हम चने वाली कढ़ाई को साइड में रख देंगे और सब्जी बनाने के लिए तड़का तैयार करेंगे। थोड़ी देर के लिए गैस को बंद कर देंगे।
अब हम फिर से गैस ऑन करेंगे। कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। दालचीनी का टुकड़ा और तेज पत्ता डाल देंगे। एक टीस्पून जीरा, दो कट किए हुए प्याज, तीन कट की हुई हरी मिर्च। हल्के गोल्डन ब्राउन रंग के होने तक प्याज हरी मिर्च को फ्राई कर लेंगे। अब इसमें दो कट किए हुए टमाटर डाल देंगे। दो मिनट तक चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। दो मिनट फ्राई करने के बाद टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। चलाते हुए दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अब इसमें बाकी मसाले डाल देंगे। तेज पत्ता कढ़ाई से निकाल लेंगे। एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, अपने स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। सारे मसाले को अच्छे से मिला देंगे। दो कटोरी पानी ऐड कर देंगे। अच्छे से मिला देंगे। अब हम मसाले को चार से पाँच मिनट तक ढककर पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमें धीमी आंच पर मसाले को पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसे देखते हैं। मसाला अच्छे से सीख गया है और इसकी खुशबू भी अच्छे से आ रही है। अब हम इस मसाले को उबले हुए चने में डाल देंगे। सारे मसाले को चने में अच्छे से मिला देंगे। हमने मसाले को चने वाली कढ़ाई में ऐड करने के बाद चने वाली कढ़ाई को फिर से गैस ऑन करके गैस पर रख दिया है। सारे मसाले को चने में अच्छे से मिला दिया है। गैस की आंच मीडियम रखेंगे और एक उबाल आने तक चने को ढककर पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमें मीडियम आंच पर चने को पकाते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इन्हें देखते हैं। हमारे चने अच्छे से पक गए हैं और सब्जी की खुशबू भी अच्छे से आ रही है। अब हम इसमें कट किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया को हमने कट करने से पहले साफ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अच्छे से मिला देंगे। हमारी अंकुरित काले चने की सूप वाली सब्जी बन गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और सब्जी को बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे।
इस तरह से काले चने की सब्जी बनाकर आप लोग पूरी पराठे, चपाती और राइस के साथ भी खा सकते हो। हमारी काले चने की सब्जी देखने में जितनी डिलीशियस लग रही है, खाने में भी उतनी टेस्टी लगेगी। इस तरह से अंकुरित काले चने की स्वादिष्ट सूप वाली सब्जी बनकर तैयार है। दोस्तों, यदि आप लोगों को हमारी अंकुरित काले चने की सब्जी बनाने की रेसिपी पसंद आए हो तो आप लोग हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों को हमारी अंकुरित काले चने की सब्जी बनाने की रेसिपी कैसे लगी,
ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई रेसिपीज लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।